cashvan loot में शामिल कई अपराधी गिरफ्तार। muzaffarpur की पुलिस को एक और कामयाबी मिली है। सरैया में cashvan लूटने का प्रयास अपराधियों ने किया था। इसी का पुलिस ने गुरुवार को पर्दाफाश कर दिया। गिरोह के सरगना समेत छह अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इनके पास से पांच देसी कट्टे भी बरामद किए गए हैं। एक अन्य मामले में पुलिस ने साहेबगंज से दो बदमाशों को पकड़ा है।
नाम मेंशन नहीं किया।
पूर्व सरैया थाना क्षेत्र में एक पाँच करोड़ पच्चीस लाख रुपए के ए टी एम cashvan की लूट का प्रयास किया गया था muzaffarpur में। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए muzaffarpur पुलिस ने एक एस I T team बनाई नगर पुलिस अधीक्षक के अध्यक्षता में, इसमें डी एस पी सरैया, एस एच ओ और अन्य सदस्य शामिल थे। इन लोगों ने लगातार इस मामले में इन्वेस्टिगेट करते हुए कल बीती रात छः लोगों को अरेस्ट किया और इनके पास से चार कंट्री मेड वेपन और अन्य सामान बरामद किया। जब इनसे पूछताछ की गई तो इन्होंने अब इस मामले में अपनी संलिप्तता स्वीकार की है। ये सभी वैशाली और छपरा थाना के छपरा जिला के रहने वाले हैं, जो कि muzaffarpur में आकर उस दिन इस पाँच करोड़ पच्चीस लाख रुपए की cashvan को लूटने का प्रयास कर रहे करने वाले थे और जिसको जिसमें उन्होंने गोली भी चलाई थी। इस मामले में इन्होंने अपनी संलिप्तता स्वीकार कर ली है और इस प्रकार पुलिस को अपराध को रोकने में एक बड़ी सफलता मिली है। Thank you.
पूछताछ में सर क्या कुछ खुलासा हो पाया इसमें, क्या कुछ बात?
पूछताछ में ये खुलासा हुआ ही है, ये इनका पूर्व से भी जो है क्रिमिनल हिस्ट्री रही है। छपरा में अड़तालीस लाख रुपए की एक cashvan की लूट हुई थी, जिसमें इसमें से कुछ अभियुक्त जेल गए थे और कुछ लोग नहीं पकड़े गए थे और इस का पुलिस की कार्रवाई में उन अभियुक्तों को भी पकड़ लिया गया है। इसका जो मास्टरमाइंड था नसीम, उसको भी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। इस मामले में जो अन्य व्यक्ति फरार है उनके भी खिलाफ भी रेड जारी है।
कुछ लोकल कनेक्शन है सर।
इसका अभी तक कोई लोकल कनेक्शन नहीं था। इन लोगों को जो आ, मामले का जो लीक था वो आ, दूसरी जगह से muzaffarpur के बाहर से मिला था और क्योंकि संडे को जो cashvan के जा रही थी इसलिए वहाँ से ही इनको मामले का बारे में पता लगा था, जिसको बाद में पुलिस ने अरेस्टिंग की है। इस मामले में
कैश एजेंसी वगैरह का भी कोई इन्वॉल्वमेंट है क्या इसमें?
आ, अभी तक इस मामले में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और आगे हम लोग इसमें कार्रवाई।
मित्रों, Digital News twenty को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी।